ये friends welcome to my channel ABROCKZZ Teams. तो मैं आप लोगों के लिए आ गया भाई मैच कवर करने, जो कि खेला जाएगा NBA 2020 लीग का MIA vs MIL के बीच। इसका ये वाली लीग का सिक्स्थ मैच है MIA vs MIL के बीच, फिफ्थ या सिक्स्थ मैच। तो आपको एक बात बोलूँगा यार, ये ना अगर आपने खेलना है तो लेस इन्वेस्टमेंट करना, बहुत ही रिस्की है, बहुत ही ज़्यादा इसमें क्रेडिट इशू है। बात करूँ भाई इस मैच की फाइनल टीम आपको लाइनअप्स के बाद कहाँ मिलेगी। इस मैच की फाइनल टीम आपको लाइनअप्स के बाद मिलेगी मेरे इस चैनल पर, जिसका नाम है ABROCKZZ dream11 teams. तो भाइयों हाँ तो भाइयों जैसे कि आप ग्रुप देख सकते हैं, ये रहा नाम देख लो। और आपको बता दूं यार बहुत अच्छी विनिंग हो रही है सुबह से, जैसे कि आप देख सकते हैं। मतलब सुबह से मेरा आज आज मैं बोल सकता हूँ कि पूरा 99% विनिंग हुई है। जैसे कि आपको पता है कल हमारी 80% विनिंग हुई थी। तो Mia vs mil का मैच ये जो है, तो यार आपको ये राय दूंगा कि इसमें इन्वेस्टमेंट मत ही करो, क्योंकि क्यों आप एनबीए के लिए इतनी रात तक जागते हो, फिर भाइयों आपको झेलना पड़ता है काफ़ी लॉस। क्योंकि जब आपके पास क्रेडिट इशू है तो आप प्लेयर लोगे कैसे, मुझे ये बताओ। बात करूँ भाइयों पॉइंट गार्ड की, तो यहाँ से लूँगा जी ड्रेजिक को। तो जी ड्रेजिक जो कि ओपनिंग फाइव में आता है और आराम से तीस चालीस पॉइंट मार जाता है, तो मैं इस बात से सहमत हूँ कि ये प्लेयर ओपनिंग फाइव में आता है और अच्छा भी खेलता है। और बात करूँ शूटिंग गार्ड की, तो जॉ जे बटलर, जे बटलर जैसे कि आपको पता है आज के मैच में सार ज़्यादा से ज़्यादा जनता का कैप्टन रहने वाला है, क्योंकि जे बटलर ने प्रीवियस मैच में बहुत ज़बरदस्त खेला है। तो ऊपर आई थिंक भाई इंटरनेट इशू आ गया है, जैसे कि आप देख सकते हैं। बाकी बढ़ते हैं आगे डब्ल्यू मैथ्यूज़ की ओर। जैसे कि आप देख सकते हैं डब्ल्यू मैथ्यूज़ का भी रिकॉर्ड एक इक्वल है, क्योंकि ये प्लेयर ओपनिंग फाइव में तो नहीं आता या बहुत कम आता है, लेकिन जब भी आता है तो वो भी दस पंद्रह पॉइंट देके जाता है। बात करूँ भाई स्मॉल फॉरवर्ड की, तो के मिडल्टन, के मिडल्टन को देखा जाए, इसके बारे में आप जानते ही हो कि एक बार ना मैं किसी और फैंटेसी ऐप में खेल रहा तो मैं गलती से जे एन टी को लेना भूल गया, तो इसने भाई उस वक्त चालीस से पैंतालीस पॉइंट मार दिए, तो उस कारण मैं सिर्फ एक पॉइंट से रह गया। क्योंकि अगर आप किसी और ऐप में खेलते हो तो आप जे एन टी एंड के मिडल्टन को मिस मत करना, क्योंकि Dream11 में तो एक ना एक मिस होगा ही। और आगे से बात करूँ, यहाँ से लूँगा आई एक डेलो को, क्योंकि ये प्लेयर ओपनिंग फाइव में नहीं आता, लेकिन ये लाइनअप्स में मतलब एट प्लेयर्स के स्क्वाड में ज़रूर होता है, क्योंकि प्लेयर बहुत ही अच्छा है भाई हूँ। बात करूँ पावर फॉरवर्ड की, तो एम विलियम्स, एम विलियम्स का मैं आपको बोलना चाहूँगा ये प्लेयर ओपनिंग फाइव में नहीं आता, और उसके बाद अगर आता भी होता तब भी मेरी टीम में रहता। सबसे यहाँ पे आपको प्रॉब्लम झेलनी पड़ रही है जे एन टी के साथ, ये प्लेयर यार ड्रॉप हो गया। प्लेयर इतना ज़बरदस्त है कि मैं आपको क्या बताऊँ, देख ही सकते हैं हर मैच में पचास साठ पॉइंट। इसको लोगे ग्रैंड लीग में ज़रूर लेना, ग्रैंड लीग में नहीं लोगे तो आप डेफिनेटली ग्रैंड लीग हारोगे ही हारोगे, मैं आपको पहले ही बता दूं। बात करूं सेंटर की, तो यहाँ से लूँगा बी एडोबिया को, बी एडोबॉय जो कि मैं आपको बता दूं ये प्लेयर भी ओपनिंग फाइव में आता है, लेकिन MIA vs MIL के बीच में अगर देखा जाए तो सिर्फ हमें देखा जाए तो सिर्फ हमें एट प्लेयर्स ही तो चुनने हैं, लेकिन भाइयों बी एबडोय यहाँ पे प्रॉब्लम डाल रहा है। बी एबडोय के है एंड जी एन टी के ट्वेंटी सेवन, तब भी हम नहीं ले सकते, तो मैंने बी ए एबिडो को भाई चुना। बी लोपेस की बात करूँ, बी लोपेस ओपनिंग फाइव में आता है भाइयों, और ये आप देख सकते हैं फिर कोई कनेक्शन प्रॉब्लम है, इसमें मेरी गलती नहीं है। आगे चलूँ, कैप्टन रहने वाले J Butler and vice captain के मिडल्टन। अगर आपके पास क्रेडिट मेंटेन हो तो मैं आपको फिर एक राय दे रहा हूँ कि आप जी एन टी को ज़रूर चुनना, और आपको अपनी टीम दिखा देता हूँ भाइयों। तो ये रही मेरी कुछ टीम, बाकी फाइनल टीम मैं आपको अभी लाइनअप से मतलब मैच से दस पंद्रह मिनट पहले पोस्ट कर दूंगा। मिलता हूँ भाइयों अगली वीडियो में अगले मैच के प्रेडिक्शन के साथ। अभी के लिए बाय फ्रेंड्स, आपका दिन शुभ।